एस पी वर्मा एस पी वर्मा का जन्म 1971 में बिहार के नवादा जिले के पैंजूना गाउं में हुआ तीन भाईयों में यहाँ सबसे बड़े हैं प्रारंबिक शिक्षा इनकी गाउं में ही हुई ये शुरू से ही एक मेगावी छात्र रहें इन्होंने एम कौम तक की शिक्षा प्राप्त की पढ़ाई के दोरान ही स्टेट बैंक आफ इंडिया में केशिर के रूप में इनका चैन हुआ अपनी महनत और लगन की वज़ा से SBI में चीफ मैनेजर पत तक पहुँचे 1994 में इनका विवाह पल्लवी से हुआ इनके दो बेटे हैं जो उची शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं 2006 में इनके दोस्त जो अन्य बैंक में कार्य रथ थे उन्होंने RCM के बारे में बताया S.P. वर्मा को प्लान देखते ही पता चल गया कि नौकरी से वह टाइम फ्रीडम और सिक्यूरिटी कभी हासिल नहीं कर सकते और उन्होंने नौकरी के साथ RCM करने का नेम नहीं लिया समय समय पर वह RCM की पिन को बदलते रहे और 9 बर 2021 में उन्होंने S.P.I. से VRS ले लिया अब वह और तेजगती से RCM करने लगे मुझे लगता सा किसी ने इनको पसा दिया मुझे लगता सा कि RCM ऐसे लोगों का काम है जिनके पास कोई काम नहीं है और वर्मा जी स्टेट मैंके अधिकारी होके और RCM का प्रोड़क्ट यूज कर रहे है तो बातों बातों में पता चला कि वर्मा जी ने अभी हाली में अपनी जॉप को रिजाइन कर दिया है तो सुनकर एक शौक सा लगा एक Chief Manager की पोस्ट इतना highly qualified जहां पे इतनी लाखों की income मिल रही है अच्छा settled हैं उसके बाद उन्होंने जॉप छोड़ दी सेखने की अदम एक्षा सकती से Scale 1, Scale 2, Manager Pad, Chief Manager और शार राजियों का audit इन्होंने किया और वर्मा सर इतने अच्छे पोस्ट जहां पे 2 लाख income है और पेंसन की सुभिधा है उसके बाद वर्मा सर को परिवार की सुरक्षा की चिंता सता रही थी और सर ने इसको पार्ट टाइम वर्मा जिर ने इसको किया अब उनके पास समय की आजादी देख रहे हैं पैसे की आजादी बारारी सी में एक करोड के फ्लैट लिये हैं बहुत अच्छे लोकेशन फ्लैट लिये हैं एरपोर्ट के पास है बर्मा सार ने जो किया है अज एक लड़के को 42 सो की नोकरी करने वाले लड़के को सवा लाग पे पहुचा दिया अरे ऐसा बाहर की दुनिया में होता है क्या नहीं अब मुझे लग रहा है कि उसमें मेरा सोचना गलत था कि आर्शियम बेकार लोगों का काम है आज आर्शियम बेकार है लेकिन अब हमें लग रहा है कि आर्शियम में सारी चीजें है आर्शियम में कार भी है संसकार भी है घरबार भी है जिन्दगी में बहार ही बहार आगा है गाड़ी है बंगला है पुझे आज भी वो दिन याद है कि जब आदर्नी एस पी वर्मा साब को मैंने जोईन करा है तो वर्मा साब ने मेरे से कमिट्मेंट किया था कि सबसे बड़े लेवल पे में जाओ और सीम ओ पारस पत्थर है जिसके माद्यम से जो पाना चाहें सब कुछ पास है और आज एस पी वर्मा इन्हें रुबी की पिन से सम्मानित किया जा रहा है